Hello guys, this is Ritwo and welcome to Teaching and Learning आज की हमारी वीडियो इन्क्लोजिव एजूकेशन के इंट्रोडेक्शन या आप कह सकते हैं कॉंसेट से रिलेटेट है इससे पहले भी हम इन्क्लोजिव एजूकेशन के इंट्रोडेक्शन और कॉंसेटक्शन को लेकर वीडियो आए थे जिसमें हमने आपको inclusive education की meaning, definition, branches and main process को समझाया था और आज की जो यो वीडियो है उसी का part 2 है इसमें हम आज आपको inclusive education की needs, importance, objective, characteristics and aims को समझाएंगे तो वीडियो आप लोगों के लिए काफी helpful है इस वीडियो को last तक देखियेगा वीडियो में आज हम आपको need, important, characteristics, aims, objective को point wise बताएंगे कि आपको किस तरीके से इने point wise लिखना है और easy language में हम उनका explanation भी करेंगे जिससे कि आपको अपनी book भी देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी इस वीडियो को देख कर ही आपको ये सब समझ में आ जाएंगे अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं इंक्लूजव एजुकेशन होता क्या है इंक्लूजव एजुकेशन में अक्षम और शक्षम यानिकी समान्य और अधिगम असमर्थी बालकों को एक साथ एक ही विद्याले में शिक्षा प्रदान की जाती है अब हम इसकी नेचर देख लेते हैं तो जो इसकी नेचर है उसमें सबसे पहला पॉइंट यह होगा कि इसमें दोनों प्रकार के बच्चों को हमिल किया जाता है अक्षम और शक्षम और शक्षम दोनों प्रकार रिक्वायड अवशक्ता अनुसार उपकरण इस विद्याले के अंतरगर्ट जो इंक्लूजिव एजुकेशन प्रोवाइड कराता है उसमें सभी बच्चों की अवशक्ताओं को ध्यान में रखा जाता है और सभी बच्चों की अवशक्ता अनुसार उन्हें उपकरण जब दोनों ही बच्चे एक दूसरे के साथ में शिक्षा प्राप्त करते हैं तो उन दोनों के मन में जो एक दूसरों को लेकर भै होता है वो खतम हो जाता है क्योंकि जब हम पूरे दिन एक दूसरे के साथ में रहते हैं समय विताते हैं तो हमें एक दूसरे को समझने लगत और हम उनके साथ एक अच्छा एंवार्मेंट फील करने लगते हैं नॉन डिस्क्रिमिनेशन भेद भाव रही नॉन डिस्क्रिमिनेशन में यह होगा कि जब दोनों प्रकार के चात्रों को एक शिक्षा प्रदान की जाती है तो वहां किसी भी प्रकार का भेद भाव नहीं होत आता है जो बच्चों को सभी गतिविद्यां भी कराएं और उनको अधिगम भी कराएं तेन है शोशल अड्जस्मेंट जब बच्चे एक दूसरे के क्लोज आते हैं शिक्षा के माध्यम से तो वह एक दूसरों को समझते हैं उनकी समझ का विकास होता है इसी से उनके सामाज जने उसका विकास होता है जब आपस में उनकी समझ बढ़ती है वह एक दूसरे के साथ रहते हैं एक दूसरे के साथ गतिविद्या करते हैं खेलते हैं शिक्षा प्रात करते हैं तो उनके बीच में समझ बढ़ जाती है उनके इसमें एक अच्छा संबंद एक अच्छा रिल की देख लेते हैं तो इसमें पहले से ही जो हमारे से स्कूल से टीचर है पहले से पहले से बच्चों को शिक्षा प्रदान कर रहें उनी में केवल अधिगामसमर्थी बालखों को enroll करा दिया जाता है इसमें अलग से हमें teachers और schools को बनाने के जरुवर नहीं पड़ती है बस वहीं पर इन बच्चों को इनकी जरुरत के हिसाब से equipments provide करा दिये जाते हैं इसलिए ये कम खर्ची लिए then second है हमारी quality समानता ये जो शिक्षा वो समानता के सिदान को मानती है कि जो सभी बच्चे हैं उनको एक साथ एक ही विद्याले में समान स्थर पर शिक्षा दी जानी चाहिए इन सभी बच्चों को एक साथ एक समान गतिविदियां करानी चाहिए then दूसरा है not accept special education ये विशे शिक्षा को स्विकार नहीं करता क्योंकि ये concept ही अलग है ये concept है कि सभी बच्चों को एक साथ एक समान समझा जाए सभी को एक साथ एक समान शिक्षा दी जाए और जो special education है वो अधिगम असमर्ति बालकों को समाने बालकों से अलग कर देता है इसलिए ये इसे स्विकार नहीं करता जब बच्चे एक दूसरे के जादा close आते हैं तो उनके बीच का जो social differences होए वो कम हो जाते है वो एक दूसरे के close आकर एक दूसरे को समझते हैं उनकी problem को share करते हैं आपस में बाचीत करते हैं से वो social जो उनके development होता है then cost effective किफायती ये जो शिक्षा है वो किफायती होती है इसमें कम खर्च होता है और कम खर्च पर ये जादा बच्चों को अच्छे से शिक्षा प्रदान करता है और जो अधिकम असमर्ती बालग है उनको एक अच्छा environment प्रदान करता है then है प्रभावपून वातवरण effective environment वही अगेन आगिया कि जब बच्चे एक दूसरे का साथ रहते हैं एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं तो उनमें आपसी समझ का विकास होता है जिससे कि एक अच्छा वातवरण क्रियेट होता है जो अधिगम असमर्ती बालक है जो अंदर से थोड़ा सा conflict होता है उनको वहाँ अच्छा लगता है और वो वहाँ फिर रहना स्टार्ट कर देता है उनका वहाँ मन लगना स्टार्ट हो जाता है तो इस तरीके से इसकी विशेशता खतम हो जाती है एक चीज और important है अगर long question में आप लोगों को आ जाए कि nature अलग लिखिए and characteristics अलग लिखिए तो आप इसी तरीके से दोनों को write कर देंगे और अगर यह आए कि natures लिखिए, प्रकृति लिखिए और aims लिखिए तो आप nature को जादा बनाने के लिए characteristics यानि की विखेशताओं को nature के साथ add करकर जादा यानि की 10-12 लिख सकते हैं कोई problem नहीं होगी nature and characteristics almost same होते हैं inclusive education के aims inclusive education के aims को समझने से पहले हम यह समझेंगे की aims होते क्या है aims वो goal होते हैं guys जिनको ध्यान में रख कर हम किसी भी काम को आगे बढ़ाते हैं या किसी भी काम को करते हैं तो inclusive education में जिन goals को हम mind में रख कर inclusive education को आगे process करते हैं या आगे implement करते हैं उन्हीं को aims बोला जाता है चलिए अब इन्हें point wise देख लेते हैं तो पहला यह मैं identify disabilities problem अक्षम ताकि पहचान करना इसके माध्यम से इंक्लूजिव अज्यूकेशन का पहला एम यह है कि बच्चों की अक्षमता की पहचान करना है बच्चा किस लेवल तक अक्षम है किस प्रॉब्लम की वज़े से अक्षम है उसके अंदर कौन सी समश्य है फिजिकली है, मेंटली है किस तरीके का वो अक्षम है ताकि उसको आगे जाकर उसको दूर किया जा सके देने शोशल अज़ेसमें सामाजिक समायोजन सामाजिक सामायोजन इसका दूसरा है में कि सबी बच्चों में सामाजिक सामायोजन की भावना को उत्पन करना है सामाजिक सामायोजन की भावना को बढ़ाना है इसलिए इसमें एक स्कूल में दोनों प्रकार के बच्चों की शिक्षा की बात की गई है जिससे कि दोनों बच्चे एक साथ आए, उनके social distances कमों, differences कमों, दोनों दूसरे के साथ रहें और एक दूसरे के साथ बातचीट करें और एक दूसरे को समझें, जिससे कि वो जानेंगे कि ये दोनों ही प्रकार के बच्चे इक दूसरे से अलग नहीं है, दोनों समाज का ही हिस सीलिए स्चीन में धोनों प्रकार के बैचों की सिष्टा की बात करिए जिससे कि सभी में समांता का लगना समझे इस ओर सिक्षम में बच्षम भर लगना समझे और स्टेंबेश ऊपना से स्पार beautiful friends स्पारपिति में पढ़ेंगे तो सभी के अंदर सोशल अर्जस्टमेंट की भागना पैदा होगी तो फिर धीरे-धीरे क्या होगा लोगों का जो अक्षम बच्चे उनके लिए विचार चेंज होंगे उनके मन में जो उनके लिए थोट्स हैं पहले से कि यह हमेशा जो है क्रिपा के बात र जरुवत होती है जीवन जीने के लिए तो वो वाली जो विचार दारा है लोगों में बदल जाएगी और वो भी उन्हें समाज का इससा समझने लगेंगे और इसी तरीके से एक नए समाज के स्थापना हो जाएगी देन आ जाता है में स्ट्रीमिंग इन एजुकेशन शिक्षा को मुख्यधारा से जोड़ना इंक्लूजिव एजुकेशन का मौस्टेंट एम है कि शिक्षा को मुख्यधारा से जोड़ना सभी बच्चों को शिक्षा की मुख्यधारा से जोड़ना इसका में मोटिव है कि को लक्षे को इसी के तहट पूरा हुह आंत्म निरवर्ष रप बच्चों को बनाना थे बहुत विए वह आत्म निरवर बन सकते हैं उन्हें कि उनके लिए कौन-कौन से नियम कानूनों को बनाया गया उनके लिए कौन-कौन से प्रविधान है जब वो पढ़ेंगे तो वो दीरे-दीरे इन चीजों सो अवेर होकर अपने समाज में अपनी स्थिती को स्थापित कर पाएंगे इस तरीके से गाइस एम्स फिनिश हो जाते ह होप करती हूँ गाइस आप लोगों को इस वीडियो के तुरू इंक्लूजिव एजुकेशन के नीचर, कारेक्टरिस्टिक्स एंड एम्स समझ में आयोंगे इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए इन सब को पॉइंट वाइस और इजी लैंग्वेज में समझाने की क तो आप वहाँ जाकर उस वीडियो को देख लिजे उसके बाद इसको देखिए तो आप लोगों को इंक्लूजिव एजुकेशन का कॉंसेट ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट ज़रूर कीजेगा और साथ ही मेरे चानल को भी सब्सक्राइब कर लीजे नीचे बैल आइकन दिया गया है उसे भी हिट कर लीजे जिसे मेरी आनीवाली वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको मिल जाए गाइस हमने इंक्लूजिव एजुकेशन के इंपोर्टेंट टॉपिक प्रिवियस एर के क्वेशन पेपर से रिलेटेड पहले भी वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आप वहाँ जाकर वीडियो को देखकर इस पेपर को प्रिपर कर सकते हैं तो चलेए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो कि इंक्लूजिव एजुकेशन के इंट्रोक्शन से ही रिलेटेड होगी जिसमें हम आपको needs, important and inclusive education के principles को कराएंगे point wise तब तक के लिए bye guys and thank you for the watching this video